जयपुर में एक और चौंकाने वाली घटना सामने आई है। राजस्थान के करौली जिले के 10 साल के मूक बधिर बच्चे की मौत के मामले में एक बड़ा खुलासा हुआ है। करौली के हिंडोन में घर से 100 मीटर दूर जली हुई अवस्था में बच्ची मिली थी। इसके बाद जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ते लड़ते बच्ची की कुछ दिनों बाद ही मौत हो गई। लेकिन बच्चे की मौत जलने से नहीं हुई। 9 साल की मूक बधिर बच्ची को जहर देकर मारा गया था। भरतपुर आईजी रेंज राहुल प्रकाश ने बताया कि 9 मई की सुबह करौली के हिंडोन में एक 10 साल की मूक बधिर बच्ची को घर से 100 मीटर दूर पेट्रोल डालकर जला दिया गया था। उसके बाद परिजनों ने हिंडोन की राजकीय अस्पताल में बच्ची को भर्ती करवाया था, जहां से बच्ची को जयपुर के सवाई मानसिंह अस्पताल में रेफर कर दिया गया था। बच्ची निर्वस्त्र हालात में थी। पुलिस की प्रारंभिक पूछताछ में बच्ची के परिजनों ने बच्ची के साथ रेप का अंदेशा भी जताया था। जांच में खुलासा हुआ कि 9 मई को बच्ची का अपनी मां से झगड़ा हुआ था, जिसके बाद गुस्से में आकर बच्ची ने खुद पर पेट्रोल डाल लिया था, जिससे वह जल गई थी। इस घटना को छिपाने के लिए बच्ची के माता-पिता ने पुलिस में अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ मामला दर्ज करवा दिया और धरना प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। घटना के बाद बच्ची का जयपुर के एसएमएस हॉस्पिटल के बर्न यूनिट में इलाज चल रहा था, जहां उसकी हालत धीरे-धीरे सुधार हो रही थी। इसके बाद 19 मई को एक और दर्दनाक मोड़ सामने आया। बच्ची के माता-पिता और मामा ने उसे कीटनाशक पिला दिया था। इसके कारण बच्ची की हालत अचानक बिगड़ गई। कुछ घंटों बाद ही बच्ची की मौत हो गई। फिलहाल पुलिस ने माता-पिता और मामा को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर राजनीति सियासत भी गर्मा गई है। पूरे सोशल मीडिया पर राजस्थान सीएम हैशटैग BhajanLalSharma इस्तीफा दो ट्रेंड कर रहा है और वजह है 10 साल की बेटी डिंपल मीना और हत्याकांड का आरोपी ललित शर्मा। दरअसल ललित शर्मा पर आरोप लगा दिए गए थे। पहले आरोप लगाया जा रहा था कि डिंपल मीना केस में 10 वर्षीय मूक बधिर बालिका की मौत जलने से नहीं हुई, बल्कि ललित शर्मा ने जहर देकर मारा है। जयपुर के सवाई मानसिंह अस्पताल में भर्ती रहने के दौरान उसे जहर दिया गया। इसके बाद पूरे सोशल मीडिया पर लोग ललित शर्मा के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर राजस्थान के मुख्यमंत्री BhajanLalSharma से इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि मौत से पहले जब अनुवादक ने मूक बधिर बच्ची को ललित शर्मा की फोटो दिखाई थी तो उसने उसे पहचान लिया था। पहले यह भी आशंका जताई जा रही थी कि बच्ची के साथ दुष्कर्म किया गया है, मगर 15 मई को मौत के बाद मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम हुआ तो उसके सैंपल की एफएसएल डीएनए जांच में रेप की पुष्टि नहीं हुई। इसके बाद पीड़ित परिवार ने जयपुर के शहीद स्मारक पर न्याय के लिए धरना देना शुरू कर दिया, लेकिन हकीकत अब सामने आई है। जयपुर के एसएमएस अस्पताल में भर्ती बच्ची को 18 मई को खाने में जहर दिया गया था।
बच्ची की सांस फूलने पर डॉक्टर ने उसे वेंटिलेटर पर लेने के लिए परिजनों से सहमति मांगी तो दोषी मामा ने इनकार कर दिया। 20 मई को बच्ची ने दम तोड़ दिया था। मामले को लेकर पुलिस ने एसआईटी गठित की थी। शनिवार को तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस पूरे मामले ने शहर को झकझोर कर रख दिया है। पुलिस फिलहाल आरोपियों से पूछताछ कर रही है और आगे की कार्रवाई में जुटी है। इस मामले को लेकर हमारे संवाददाता उमंग माथुर भी लोगों से बातचीत करने के लिए पहुंचे हैं। आइए दिखाते हैं आपको।
राजधानी जयपुर के शहीद स्मारक पर इस समय हम खड़े हैं और सबसे बड़ी बात आप मेरे पीछे देख सकते हैं, 9 मई को करौली का ये पूरा घटनाक्रम है जहाँ एक छोटी सी बच्ची को पेट्रोल डालकर जला दिया गया। उसके बाद उसे यहाँ पर एसएमएस हॉस्पिटल लेकर आया जाता है, लेकिन एसएमएस हॉस्पिटल में ज़िंदगी और मौत के बीच जूझती वो बच्ची अपना दम तोड़ देती है। उसके परिवारजन यहाँ पर बैठे हैं, मुख्यमंत्री भजन लाल जी से न्याय की गुहार लगा रहे हैं। उनसे जानना चाहेंगे क्या कुछ पूरा मामला है और मुख्यमंत्री के पास, शासन के पास, प्रशासन के पास ये ज़रूर गए होंगे, वहाँ से उन्हें क्या आश्वासन मिला और क्या ये उस आश्वासन से आश्वस्त है। भाई साहब, क्या पूरा मामला है, एक बार आप बताइए। आप
देखो, एक ग्यारह वर्षीय बालिका जिसको जला दिया गया था, मतलब दुष्कर्म करके उसको जला दिया गया था, सत्तर परसेंट उसको जला दिया था। उसके बाद में नौ तारीख की घटना थी, उसको वहीं जो राजकीय अस्पताल था उसमें दिखाया, वहाँ से जयपुर रेफर कर दिया, जयपुर लेके आए। यहाँ वो एडमिट थी, बीस तारीख को उन्होंने दम तोड़ दिया। उसके बाद में जब हमने की ये कार्रवाई जो है, पुलिस ने शुरू से लापरवाही की थी, लेकिन यहाँ से जब फ्री होने के बाद में इस कार्रवाई को हमने जैसे ही आगे बढ़ाने के लिए सोचा तो पुलिस ने शुरू से ही प्रताड़ित करना स्टार्ट कर दिया। पता नहीं, क्योंकि जो दरिंदा था, जो बच्चे ने चिन्हित किया था, वो एक अपने आप में काफ़ी मायना रखता है। वो बीजेपी का जो ए, कोई अपने ब्लॉक में या ज़िले में कुछ ओहदे पे है उसका चाचा, तो उसका भतीजा है वो, जो सी सीधा सीएम से टच में है। तो कुल मिला के उनके पावर के आगे हमारी जो ताकत है वो कमज़ोर पड़ रही है। तो हमें ही, हमारे परिवार को ही, बच्ची की जो माँ बाप हैं, मामा हैं, उनको ही दोषी बनाया जा रहा है ज़बरदस्ती, बिना प्रूफ के। नहीं तो पुलिस ये इस चीज़ पर गौर कर रही है कि बच्ची को जलाया है, वो किस चीज़ से जलाया है, क्यों जलाया है, उस चीज़ को मायना नहीं रखता। अलग ही प्रूफ ढूंढ के ला रही है पुलिस।
बिल्कुल, मैं, मैं मेरा सवाल भी अगला यही था कि जो अभी आपने भी उठाया वही सवाल हम भी उठा रहे हैं कि बच्ची के साथ जो इतनी हैवानियत हुई है उसको जला दिया गया, उस और पुलिस का शायद ध्यान नहीं जा रहा, लेकिन आज खबरों में कुछ अलग ही मामला चल रहा है।
अच्छा, मैं वही चीज़ मैं बताना चाह रहा हूँ कि पुलिस ने वो चीज़ नहीं देखी, बच्ची किस तरीके से जलाई गई, बच्ची के साथ क्या क्रूरता हुई है, वो चीज़ नहीं दिख रही बच्ची को। बच्ची, वो पुलिस को दिख रहा है वो प्रेशर, जो उसको राजनीतिक दबाव दिया जा रहा है पुलिस पे, वो पुलिस को वो प्रेशर दिखाया जा रहा है, अपनी नौकरी को बचाया जा रहा है। बाकी ये नहीं दिखाया जा रहा कि एक इंसाफ दिलाएं। इंसाफ के लिए पुलिस वहाँ खड़ी नहीं है। पेपर आज कटिंग निकाल देता है। आज बीस तारीख से बच्चे की डेथ हुई है, बीस तारीख से और आज तक है, आज से पहले तक पेपर ने क्यों नहीं कोई कटिंग दी? इतने दिन से यहाँ धरना चल रहा था, क्यों नहीं दिया? अच्छा, वो जो जांचें आई हैं वो आज ही आई हैं क्या? अब से पहले उनके पास वो जांच नहीं आई जिसमें ये पॉइजन, पॉइजन के द्वारा बच्ची की मृत्यु बता रहे हैं कि वो पॉइजन की रिपोर्ट इनके पास पहले नहीं आई। इनका संदेह जो था कि मेरा घर वाल, मतलब पुलिस कहती है कि हमारा तो घर वालों की ओर ये केस का मोड़ जा रहा है। अच्छा, वो घर वालों की तरफ जा रहा है तो पहले ही इस चीज़ का स्पष्टीकरण देते ना। जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट होती है उस रिपोर्ट को घर वालों को या उसके किसी परिचित को या उसके जो एडवोकेट होता है उसको तो दी जाती है ना कि भाई ये पोस्टमार्टम की रिपोर्ट है, इसमें ये सत्य आया है, जिससे हमें भी पता लगता है, घर वालों को भी पता लगता है कि अपने बच्चे की मृत्यु हुई है वो किस वजह से हुई है। अच्छा सर, आप भी पत्रकार हो, हर चीज़ का नॉलेज रखते हो, मुझे एक चीज़ बताइए, मैं भी एक एम्बुलेंस का काम करता हूँ, बीस साल हो गए मुझे एम्बुलेंस का काम करते हुए, हॉस्पिटलों का शायद लगभग नॉलेज है। आईसीयू में जब पेशेंट है और वो भी बर्न वार्ड में, बर्न वार्ड में शायद मुझे लगता है कि पानी भी डॉक्टर के बिना पूछे नहीं पिला सकते, किसी चीज़ को हम बिना डॉक्टर की परमिशन के पेशेंट को नहीं दे सकते। या तो हम मानते हैं कि अगर उसको पॉइजन किसी ने दिया है बाहर वाले ने, तो उसमें लापरवाही हॉस्पिटल डिपार्टमेंट की है, तो कार्रवाई डिपार्टमेंट पे हो। कैसे आया वो पॉइजन अंदर, उनकी देखरेख में पेशेंट था, अगर वो या तो पॉइजन दिया है तो उनकी कार्रवाई, उन पर कार्रवाई होनी चाहिए ना। और पॉइजन आया तो कहाँ से आया, किस तरीके से आया है, या कोई दवाई पॉइजन बनी है, इस चीज़ को हम बिल्कुल ही नहीं मानते। क्योंकि अगर ये हुआ है तो पोस्टमार्टम होने के बाद में ये रिपोर्ट आ जाती है, एस एफ एल रिपोर्ट का ऐसा नहीं होता। दूसरी बात, वो कहते हैं कि भाई बच्चे के साथ में कोई दुष्कर्म नहीं हुआ। अच्छा आप बताइए, मैं आपकी उंगली में कोई, कोई भी चीज़ दे देता हूँ और उंगली को यहाँ से सत्तर परसेंट जला दीजिए, पचास परसेंट जलाने पे भी वो सब चीज़ मिट जाएगी। आप किसी लकड़ी को भी जला दोगे ना तो ये पता नहीं रहेगा लकड़ी किस चीज़ की है जलाने के बाद में। जब वो सत्तर परसेंट जल जाएंगे तो क्या उसमें कुछ एविडेंस मिलेगा हमें? कोई जांच में आएगा? जलाते क्यों हैं? जलाते हैं या पत्थर, प-, पत्थर डालते हैं, जब तो कहते हैं कि सबूत मिटाने के लिए ये काम किया गया, तो वो सबूत मिटाने के लिए ही तो बच्ची को जलाया गया था, इसी वजह से वो क्रूरता की थी। क्या पुलिस के दिल में इंसानियत नहीं है?
अब, अब आप, आपने शासन प्रशासन तक अपनी गुहार पहुंचाई होगी, आपने कोई लेटर दिया होगा न्याय के लिए, आपने सीएम साहब से भी मिले होंगे, तो वहाँ से क्या आपको आवाज़?
सर सीएम साहब से कोई मुलाकात नहीं हुई, और सीएम साहब से मुलाकात करें भी कैसे? सीएम साहब खुद, खुद हम, हमें तो इसमें इन्वॉल्व लगते हैं कि पूरा प्रेशर ही सीएम साहब दे रहे हैं प्रशासन पे, पूरा सीएम साहब का प्रेशर है। जब तो प्रशासन हमारी एक बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, पूरा केस उधर मोड़ दिया है। अपने माँ बाप बच्चों को कभी नहीं मारते, अगर मारना होता तो मुझे एक चीज़ बताइए, वो कहते हैं कि पॉइजन से मारा गया है बच्ची को, तो पॉइजन की मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि जब पहली रिपोर्ट में पहले पेपर ने एक कटिंग दी थी कि ये बिजली से झुलसना बताया गया था, अगर बच्ची को मारना था घर वालों को तो, तो बहुत बड़ा मौका था, फिर इस मुद्दे को वो जांचों तक नहीं पहुंचाते। भाई वो बिजली से झुलसी और बच्ची खत्म होगी, जांचों तक क्यों जाते?
अगर जांच करवा रहे हैं तो वो बच्चे को मारने वाले का भी जांच करवाएंगे क्या कि हम जांच करवाएं और हम ही दोषी हों? करवाएगा कोई? वो कहावत है सर गाँवों में, बोला आरे बैल मुझे मार, तो कोई अपना चला के अपनी मौत खुद मुंह नहीं लगाएगा।
अब, अब आपकी क्या, आपकी क्या मांग है, क्या चाहते हो आप?
मांग ये है कि ये जांच हो, निष्पक्ष हो, डिम्पल मीणा के साथ में न्याय हो। उसके साथ में तो आज भी अन्याय है। और जो हकीकत का दोषी है, मैं ये नहीं कहता कौन दोषी है और कौन नहीं है, बच्चे ने चिन्हित किया है। और जब आज तक तो हम ये केस ये देखते हैं कि मरने वाला अभियुक्त जो भी हो और वो किसी चीज़ को चिन्हित कर जाता है कि मेरा मारने वाला ये, चलो उसने तो कुछ नहीं किया, जो फांसी लगाने वाले होते हैं वो तो सिर्फ एक कागज़ पर लिख के जाते हैं कि फलानी वजह से मैं फांसी लगा रहा हूँ, उनको सज़ा हो जाती है सिर्फ किस वजह से कि वो एक पर्ची लिख के डाल जाते हैं। तो वो तो बयान दे के गई है, एविडेंस दे के गई है, उसका एविडेंस कोई मायना नहीं रखता, उनको मायना रख
बिल्कुल, इस, इस, इस बात पे एक, एक बात ध्यान आती है, पिछली सरकार के समय ऐसे ही आपकी, अ, जाति के एक व्यक्ति ने एक वीडियो रिकॉर्डिंग छोड़ी थी और कुछ लोगों का उस, उसमें नाम लिया था। किरोड़ी लाल मीणा जी ने वो पूरा मुद्दा उठाया था, धरने पर बैठे थे और कहीं ना कहीं उन्हें मुआवजा भी मिला, सब कुछ भी हुआ।
धरने पे बैठे।
तो क्या आप किरोड़ी लाल मीणा जी से आपने संपर्क करा?
देखो परिवार तीन तीन बार जा चुका है, लेकिन सरकार में होते हुए, क्योंकि वो सरकार में हो, कहीं ना कहीं उन पे भी ये दबाव है कि अगर आप जाओगे तो आपको पता है आप किसकी सरकार में हो। और ये चीज़ सर आप पत्रकार हो, आपको ढंग से पता है कि तानाशाही शासन चला रहे हैं, बीजेपी एक तानाशाही सरकार है, जो ये समझ लो कि इनके तो हर चीज़ में जो उनके मन में आता है ना वही करते हैं, वो किसी की नहीं सुनते। ये तानाशाही सरकार है, तानाशाही राज चलाते हैं। तो
अब आप अपने इस आंदोलन को कहाँ तक लेकर जाओगे?
हम इस आंदोलन को मरने जीने तक ले जाएंगे। अगर रोडों पे हमें अपनी जान भी गंवानी पड़ी ना तो वहाँ तक भी हम पहुँचेंगे, लेकिन अन्याय इस परिवार के साथ नहीं होने देंगे। और जो हकीकत में दोषी है उसको सजा दो। अगर मानता हूँ ये अगर दोषी है परिवार, अगर परिवार दोषी है तो हमें विथ प्रूफ शुरू से लेके एंड तक इसकी सीबीआई जांच करवाओ, हम भी संतुष्ट। अगर परिवार दोषी है सीबीआई जांच करवाओ और इस चीज़ को हकीकत तय तक विथ प्रूफ हमें ये साबित कर दो कि बिल्कुल ये आपका परिवार दोषी है। हम बिल्कुल साइलेंट होकर अपने घर बैठ जाएंगे, लेकिन प्रूफ सहित, क्योंकि किसी को निर्दोष मत, मत फंसाओ। मैं तो ये कहता हूँ अगर कोई अनजान व्यक्ति भी निर्दोष फंस रहा है ना तो निर्दोष कोई नहीं फंसना चाहिए, सजा दोषी को ही होनी चाहिए, क्योंकि कोर्ट भी ये मानता है कि चाहे द-, सौ दोषी बच जाएं लेकिन एक निर्दोष नहीं फंसना चाहिए।
अब इनके परिवार में कौन-कौन अभी है इस समय?
इनके परिवार में बच्चे के माँ बाप दोनों, उसका माँ, उसका मामा, तीनों को एक जांच पड़ताल के लिए बुलाया गया है और उनके साथ में धोखा देखो कि एक विश्वास में लेके जांच पड़ताल के लिए वहाँ पर बुलाया गया है और बुला के उनको बुरी तरह की से, बुरी तरह से मारकूट की गई है उनके साथ में। ज़बरदस्ती ये एक्सेप्ट करवा रहे हैं कि हाँ जिस तरीके से अब हमें तो पता नहीं क्या क्या एक्सेप्ट करवाया उन्होंने, अब पता लगेगा।
इस समय आ, क्या आपको पता है इस समय वो कहाँ पर है?
हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, फ़ोन किए हैं, कोई जवाब नहीं दे रहे हैं। एडिशनल एसपी साहब को रात भर फ़ोन लगाए हैं उन्होंने, कोई फ़ोन उठाया नहीं है। जिन जिन ने फ़ोन उठाया है उन्होंने बोला बोले यहाँ तो कोई है ही नहीं है, यहाँ तो कोई है ही नहीं है। ये भी नहीं बताया कि हाँ यहाँ है, यहाँ बैठे हैं या हम उनसे पूछताछ कर रहे हैं, ये भी जवाब नहीं दिया है। क्योंकि डिप्टी था गिरधर सिंह, उसको फ़ोन किया था कि सर आपके यहाँ कोई है ये तीन लोग, बोले नहीं यहाँ तो कोई है ही नहीं है।
कितने दिन से आप यहाँ पे बैठे हो?
मैं सर आज पूरा ग्यारह दिन हो गया और कंटिन्यू डेली यहीं हूँ, और आगे भी जहाँ तक हमारा वो जाएगा बराबर यहीं रहेंगे, और हमें यहाँ से भी आगे कुछ करना है ना तो वो बराबर करेंगे, चाहे जो करना पड़े। क्योंकि मीडिया की हमने देख ली, जो प्रिंट मीडिया है आज हम देख रहे हैं कि एक बार तो बचाव वहाँ किया कि जो पेट्रोल से जलाया गया सीधा, क्योंकि आप भी जानते हो कि बिजली से झुलस झुलसेगा कोई इंसान सबसे पहले हाथ जलेंगे, हाथों से टच होता है सबसे पहले। आज तक ऐसा प्रकरण देखा है तो 99% भी हाथों से ही होता है। ये नहीं है कि कमर से नीचे नीचे, और वो भी जहाँ प्राइवेट पार्ट्स हैं और उनके प्रति ये जलाना और वो होता है। पहले प्रथम तो वहाँ मोड़ दिया इस केस को तुरंत, उसके बाद में बिल्कुल साइलेंट रहा मामला। अच्छा, मीडिया अब से पहले तो प्रिंट नहीं दी, अब से पहले तो कोई कटिंग नहीं दी। जैसे ही कल वो एविडेंस देने गए थे, पता है इसमें टर्न देखो कितना वो लिया है कि ये चीज़ दे दी आज कि ये केस इधर की तरफ मोड़ रहा है, है ना। क्यों अब से पहले दे देते तो हो सकता है घर वाले कहीं ऐसी जगह बुलाते बयान देने के लिए कि भाई ऐसी जगह आओ, कि बयान देने के लिए कहीं ऐसी जगह आओ जहाँ मतलब हम सेफ रहें। हमने बोला था कि कोई कैमरे के सामने या कोई ढंग की जगह पे एविडेंस लो, भाई बयान लो इनके, खूब लो, लेकिन उन्होंने साफ बुलाया। तो उसके बुलाने के बाद में इन्होंने दिखाया कि ये मतलब किसी परिचित ने इसको जहर दिया और उस वजह से इसकी मौत हुई है। आज तो दे दी, ये कल दे देंगे। उन्होंने अपने आप कबूलनामा पेश किया, उन्होंने अपना जुर्म कबूला, क्योंकि रात भर कूटा है। तो ये पेपर प्रिंट मीडिया भी कहीं ना कहीं पूर्ण तरीके से दोषी के साथ है।
आपने देखा ये उस 11 वर्षीय बच्ची जिसकी बहुत दर्दनाक तरीके से उसकी मृत्यु हुई है। मेरे पीछे में मेरे कैमरामैन को बोलूँगा एक बार ये तस्वीर दिखाए कि किस प्रकार से इस बच्ची को बुरी तरह जलाया गया, इनके परिवारजनों का आरोप है। और जिस प्रकार से इन्होंने बताया कि नीचे के हिस्से को जहाँ पे प्राइवेट पार्ट्स होते हैं वहाँ पर सबसे ज़्यादा ये बच्ची जली है और 70% ये बच्ची जल चुकी थी। तमाम परिवारजनों ने हॉस्पिटल प्रशासन को जब ये लेकर आए उसके बाद में वहाँ पर एक नई थ्योरी वहाँ पर निकल कर आ रही है कि उस बच्ची को एक दिन पहले जहर दे दिया गया और उसका आरोप हॉस्पिटल प्रशासन ने उसके परिवारजनों पर ही लगाया है। और यहाँ पर जो लोग बैठे हैं उसी डिम्पल मीणा के परिवारजन, उनका साफ तौर पर कहना है कि उन्हें फंसाया जा रहा है।
एक महीने से ज़्यादा का समय हो जाता है। 9 मई की यह घटना है, 20 मई को बच्चे की मृत्यु हो जाती है। करीब करीब हम कह सकते हैं 10 से 15 दिन के बीच में अगर जांच नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई, ये सबसे बड़ा सवाल है। और आज अगर आप ये कह रहे हैं कि उस बच्ची को जहर दिया गया है और उसके निकट परिजनों ने, यानी कि उसकी माँ और उसके मामा पर यह आरोप लगाया जा रहा है, तो इनका साफ तौर पर कहना है कि हॉस्पिटल के बर्न वार्ड में वो बच्ची एडमिट थी और बर्न वार्ड में बिना डॉक्टरी सलाह के पानी तक नहीं पिलाया जा सकता, तो फिर वो जहर आया तो आया कैसे और क्यों इस थ्योरी पे हॉस्पिटल प्रशासन पहुंचा और पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आने में इतनी क्यों देरी हुई। और सबसे बड़ा सवाल यही है कि इतना दर्दनाक हादसा हो जाता है, उसके बाद भी शासन प्रशासन चिन्हित किए हुए आरोपी तक भी नहीं पहुंच पाता है और परिवारजनों पे आरोप लगा रहा है। अब देखने वाली बात ये होगी कि मुख्यमंत्री के पास भी ये जाकर आए हैं और कहीं ना कहीं गुस्सा है, बच्चे की मौत का गुस्सा है, बच्चे के परिजनों को जो इनका कहना है कि फंसाया जा रहा है उसका गुस्सा है, और इस गुस्से के कारण इनका साफ तौर पर कहना है कि मर जाएंगे लेकिन डिम्पल मीणा को इंसाफ ज़रूर दिलाएंगे। और कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं भीड़ यहाँ पर ज़्यादा नहीं है। शहीद स्मारक पर जब भी धरने प्रदर्शन होते हैं आप देखते हैं कि हज़ारों की भीड़ होती है, लेकिन भीड़ ज़्यादा नहीं है। बच्ची का एक फ्लैक्स में उसकी फ़ोटो लगी और इतनी कम भीड़ ने आज इतना शोर मचा दिया है कि सोशल मीडिया पर इस बच्ची को इंसाफ दिलाने की मांग सुबह से ही ट्रेंड कर रही है। आप देख सकते हैं भले भीड़ हो या ना हो, लेकिन बात जब न्याय की होती है, बात जब इंसाफ की होती है, कहीं ना कहीं वो इंसाफ की बात अपना रास्ता ढूंढ ही लेती है। और अब देखने वाली बात यह है, परिजनों का साफ तौर पर कहना है कि जो भी दोषी है, जिसे बच्ची ने अपने आखिरी दम आ, म-, मरते दम तक उसने ज-, जिस व्यक्ति को चिन्हित किया है उस दोषी को पकड़ा जाए। और इनका कहना है कि अगर हॉस्पिटल प्रशासन ने जो आरोप लगाया हॉस्पिटल प्रशासन उसे प्रूव कर दे तो हमें कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन बिना किसी प्रूफ के घर वालों को फंसाना यह सरासर गलत है। न्याय की मांग ये कर रहे हैं और न्याय की मांग के लिए ये आखिरी दम तक लड़ने को तैयार है। अब देखने वाली बात होगी कि इन्हें न्याय मिलता है या नहीं। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।